हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी वृश्चिक राशि है या लग्न है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो सितंबर का महीना आपके लिए कैसा रहेगा, सितंबर में नवग्रह आपको क्या रिजल्ट देने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं ग्रहों की स्थिति। तो ग्रहों की स्थिति आपके चतुर्थ भाव में शनिदेव विराजमान है, तो षष्ठम में गुरु और राहु विराजमान है और शुक्र आपके भाग्य भाव में विराजमान है, नवम भाव में, और यहाँ पर सूर्य और बुध आपके दसम भाव में और एकादश भाव में मंगल और द्वादश भाव में केतु विराजमान है। तो ये है ग्रहों की स्थिति और ये राशिफल आपके चंद्र राशि के आधार पे है, इसे आप लग्न राशि या नाम राशि से भी देख सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखा जाए तो स्वास्थ्य को लेकर कोई खास समस्याएं नहीं है, स्वास्थ्य बेहतर रहेगा क्योंकि यहाँ पर मंगल अधिपति बन रहे हैं और वो एकादश भाव में विराजमान है। तो एकादश भाव में कोई भी ग्रह बहुत खराब रिजल्ट नहीं देता। ये जरूर है कि बुध के राशि के होके विराजमान है और देवगुरु बृहस्पति और राहु आपके षष्ठम भाव में विराजमान है। तो थोड़ा सावधानी तो रखनी होगी, परंतु स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा समस्याएं कोई नहीं दिखाई दे रही हैं। आइए अब आगे बात कर लेते हैं विद्यार्थियों की। तो विद्यार्थियों के लिए समय कहीं ना कहीं लास्ट में आपको रिजल्ट बेहतर मिलेगा। पहले थोड़ी समस्याएं दिखाई देंगी कि समस्याएं हैं, परंतु लास्ट में रिजल्ट आपको अच्छा ही मिलता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि बुध की स्थिति बहुत श्रेष्ठ है, बुध और सूर्य की, पर शनि की वहाँ पर दृष्टि है। तो पहले कहीं ना कहीं आपको संघर्ष, थोड़ा मेहनत करनी होगी और लास्ट में रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। और लव पार्टनर की बात करें तो लव पार्टनर के लिए समय बहुत अच्छा है। उन लोगों के लिए जिनका ब्रेकअप हो गया था उनका पैचअप होने की स्थिति बनेगी, क्योंकि शुक्र भाग्य भाव में विराजमान है, तो कहीं ना कहीं शुक्र का प्रभाव लव पार्टनर के लिए बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर स्थितियाँ आपके पक्ष में जाती हुई दिखाई दे रही हैं। हाँ, पर मंगल की दृष्टि भी है, तो इसलिए कोई भी बात कहते समय, कोई भी निर्णय लेते समय जल्दबाजी नहीं करना है। बाकी लव पार्टनर के लिए समय, ये महीना सितंबर का महीना आपके पक्ष में रहेगा। और अब हम दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन की स्थितियां बहुत अच्छी हैं। दाम्पत्य जीवन में यदि कोई उलझनें चल रही थी, समस्याएं चल रही थी, वाद विवाद चल रहा था, वो दूर होगा और आपके लाइफ पार्टनर के जीवन में कोई बड़े बदलाव होते हुए दिखाई देंगे। उनको धन लाभ भी मिलेगा और लोगों का सहयोग भी मिलने वाला है, जिससे यदि कोई वो काम कर रहे हैं वो काम उनका बनेगा। और आपके लाइफ पार्टनर के जीवन में कहीं ना कहीं भगवान का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा और आपको यात्रा करने का भी समय मौका मिल सकता है, कोई धार्मिक यात्रा कर, करने का।
तो देखा देखा जाए तो मैरिज लाइफ बहुत अच्छी कही जाएगी इस महीने, और व्यापारियों के लिए भी समय पक्ष में है। जो लोग बहुत समय से परेशान थे, क्योंकि यहाँ पर शनिदेव आपको प्रभावित कर रहे हैं, तो शनिदेव के प्रभाव से कहीं ना कहीं थोड़ी राहत मिलेगी और धन लाभ भी मिलेगा इस समय व्यापारियों के लिए। और पार्टनर का सहयोग, जो लोग ऐसा काम करते हैं जो पार्टनरशिप में करते हैं, उनके लिए भी समय ये बहुत श्रेष्ठ रहने वाला है। आपके मान सम्मान में भी वृद्धि होती हुई दिखाई देगी। अब बात कर लेते हैं करियर की। तो करियर की स्थिति भी बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ है। करियर में आपको मान सम्मान मिलेगा। वो स्थितियां जो अभी तक बन रही थी, आप परेशान थे, मेहनत आप करते थे और लाभ कोई लेता था, क्रेडिट उसका कोई ले लेता था, तो इस समय आपको क्रेडिट मिलेगी। हाँ, परंतु इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा कि मार्ग आपका सही हो, सत्य के साथ आप हों, झूठ ना बोलें और मेहनत करने से पीछे ना हटे। शनिदेव की भी दृष्टि है यहाँ पर, तो वो भी अपना काम करेंगे, परंतु सूर्य और बुध बुधादित्य योग का निर्माण कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप अपने बुद्धिमत्ता के बल पे आप काम निकाल ले जाएंगे। वैसे भी मंगल की ये राशि है, तो मंगल के अंदर ऊर्जा होती है और बुध और सूर्य का जब सहयोग मिल जाए तो वो ऊर्जा एक सही रास्ते में लगती है, क्योंकि ऊर्जा तो हमारे अंदर है, यदि हम उसको सही तरीके से इस्तेमाल करें तो हमें सफलता दिलाएगी और उसको गलत तरीके से इस्तेमाल करें तो कहीं ना कहीं असफलता दिलाएगी। तो बस इसी बात का ध्यान रखना है कि अपने ऊर्जा को सही रास्ते में ले जाना है, ना कि गलत रास्ते पे। और देखा जाए तो यहाँ पर भाग्य भाव में चंद्रमा है, तो चंद्रमा बदलते रहते हैं, तो थोड़ा उतार चढ़ाव की स्थिति भाग्य में मिलेगी। और पर अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपके राशि के अधिपति या लग्न के अधिपति मान लिया जाए मंगल हैं, तो मंगल जो है तो बहुत बढ़िया है। मंगल की स्थिति एकादश भाव में है, तो ये कहीं ना कहीं धन लाभ दिलवाएगी आपको, आपकी इच्छाएं पूर्ति करवाएगी और शीघ्रता के साथ इच्छाएं पूर्ति होंगी, परंतु गलत रास्ता ना हो, बस इस बात का ध्यान रखना है। रास्ता सही हो, तरीका सही हो इच्छाएं पूर्ति करने का, काम बनाने का तरीका सही होना चाहिए, तो बेहतर समय है। क्योंकि हमेशा ही इस बात का ध्यान रखिए कि कोई भी गलत कर्म, गलत तरीके से किया हुआ कर्म कभी भी लाभ नहीं दिलवा सकता। वो आज भले आपको लाभ मिलता हुआ दिखाई दे, परंतु अंतोगत कहीं ना कहीं समस्याएं, बाधाएं उत्पन्न हो ही जाती हैं और वो काम विफल हो जाता है। तो रास्ता सही चुने, क्योंकि शनिदेव से सबसे ज़्यादा इस समय आप प्रभावित हैं और शनिदेव यही चाहते हैं कि न्याय हो, न्याय के ये देवता कहलाते हैं। इसीलिए लोगों को कभी न कभी ऐसा महसूस होता है कि शनिदेव समस्याएं उत्पन्न कर रहे हैं। वो समस्याएं उत्पन्न नहीं करते, आपको निखारते हैं। और जब भी आप पत्थर की मूर्ति बनाइए तो बहुत ज़्यादा उसको चोट सहना पड़ता है। तो बस यही है, इस चीज़ को समझ जाएंगे तो जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है। उपाय की बात करें तो शनिदेव का प्रभाव जो है, हनुमान जी की आराधना करना सबसे श्रेष्ठ रहेगा आपके लिए। हनुमान जी की आराधना करिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना, हनुमान जी के दर्शन करना, हनुमान जी को चोला चढ़ाना, साथ में हनुमान जी के साथ राम दरबार की, राम दरबार की सेवा करिए तो हनुमान जी की भी सेवा हो जाएगी, राम जी की भी सेवा हो जाएगी, सीता माता की भी सेवा हो जाएगी। तो जो धन को लेके स्थितियां तो पक्ष में है वैसे, पर कुछ जो शनिदेव अपना प्रभाव दिखाएंगे उनसे भी छुटकारा मिल जाएगा। तो प्रिय दर्शकों, इस चैनल में इसी तरह की वीडियो मिलती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और लोगों के साथ शेयर भी करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।